फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PHARMA MCQ में। तो देखिए जो ये रिवीजन की सीरीज स्टार्ट करी हुई है मैंने, आपके जितने भी अपकमिंग गवर्नमेंट फार्मासिस्ट के हमारे एग्जाम्स होने हैं, ओके, SGPGIMS का आपका जो है SGPGIMS का फार्मासिस्ट का एग्जाम है 10 दिसंबर को है। बाकी एम्स में भी आपको टेंटेटिव एग्जामिनेशन डेट दी हुई है, कॉमन रिक्रूटमेंट एग्जामिनेशन जो एम्स का होना है एटीन ऑफ दिसंबर दी हुई है ना। और महाराष्ट्र में भी आपका जो है 5 दिसंबर को महाराष्ट्र में भी आपके एग्जाम्स है, ठीक है, फार्मेसी ऑफिसर के, ठीक है। तो जो अभी और भी जितने आपके डिफरेंट डिफरेंट स्टेट में और जो भी आपके फार्मेसी से रिलेटेड आपके एग्जाम्स है तो फार्मासिस्ट के, तो ये क्वेश्चन जो है सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। ओके, तो स्टार्ट कर देते हैं। इसके जो फाइव पार्ट्स मैंने अपलोड कर दिए हैं, तो इसकी ना प्लेलिस्ट भी आज जो है इसकी प्लेलिस्ट भी बना दूंगी अलग से, और जो इसके जो फाइव पार्ट्स है वो सारे के सारे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनके लिंक मिल जाएंगे। आप डायरेक्ट भी वहाँ से, अगर आप लोग जैसे नए ज्वाइन हुए हैं तो उनको डायरेक्ट आप लोग देख सकते हैं, क्योंकि रिविजन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट आपकी सीरीज रहने वाली है ये। ओके, हाँ, तो स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, बेल आइकन को प्रेस करना, ताकि जो आने वाले वीडियोस होते हैं उनके नोटिफिकेशंस आप लोगों को मिल सके। देखिए क्वेश्चन है, one ounce avoirdupois contain dash grains, ठीक है। तो मैंने आपको एपोथिकैरी सिस्टम और अवोर्डोपोइस सिस्टम के बारे में बताया था। तो जो अवोर्डोपोइस सिस्टम है उसमें कह रहे हैं वन आउंस जो है उसमें कितने ग्रेन्स होते हैं, four thirty six point seven, four thirty five point seven, four eighty point two या four thirty seven point five, ठीक है। तो इसका जो है आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा, four thirty seven point five grains होते हैं वन, वन आउंस। अवोर्डोपोइस की बात हो रही है, अवोर्डोपोइस सिस्टम की बात हो रही है। ओके, तो आपका आंसर ऑप्शन डी हो गया। देखिए अवोर्डोपोइस सिस्टम जो होता है इसमें जो है स्टैंडर्ड यूनिट वेइंग के लिए जो है वो पाउंड होती है। अभी आपके एग्जाम में पूछा भी गया है ये क्वेश्चन। ओके, तो अवोर्डोपोइस सिस्टम में जो पाउंड है स्टैंडर्ड यूनिट है वेइंग के लिए, और वन आउंस में four thirty seven point five grains होते हैं अवोर्डोपोइस सिस्टम में। और जो आपका एपोथिकैरी सिस्टम होता है जिसको ट्रॉय सिस्टम भी कहते हैं, apothecary system is also known as Troy system. तो इसमें जो स्टैंडर्ड यूनिट है वो ग्रेन होती है। ओके, एपोथिकैरी सिस्टम में। और इसमें वन स्क्रपल में मैंने आपको ट्वेंटी ग्रेन बताया था, हाफ स्क्रपल में टेन ग्रेन हो जाएगा, है ना। वन स्क्रपल में ट्वेंटी है तो हाफ स्क्रपल में कितना हो गया, टेन ग्रेन। वन ड्रैकम में सिक्सटी ग्रेन, वन आउंस में फोर एट्टी ग्रेन्स होता है, वन पाउंड में five seven six zero grains होता है इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, isoelectric point of type B gelatin derived from alkali treated precursor is, ठीक है। तो जो आप कैप्सूल्स में जो कैप्सूल की शेल होती है जिलेटिन की बनी होती है, है ना। तो जिलेटिन में जो टाइप ए जिलेटिन होता है, टाइप बी जिलेटिन होता है। ओके, तो जिलेटिन जो है बी जो है टाइप बी जिलेटिन है, तो उसका आइसोइलेक्ट्रिक पीएच जो आप लोगों से पूछा हुआ है, देखिए पीएच seven point two, pH six point five, nine या फोर पॉइंट सेवन। तो टाइप बी के लिए आपका पीएच होता है ऑप्शन डी फोर पॉइंट सेवन हो जाएगा। पीएच कितना हो जाएगा, फोर पॉइंट सेवन। और अगर आपसे पूछते कि टाइप ए जिलेटिन के लिए, है ना, टाइप ए के लिए पीएच, आइसोइलेक्ट्रिक पीएच पूछेंगे तो कितना हो जाएगा, पीएच 9 हो जाएगा, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is a water soluble lubricant. तो वाटर सोल्यूबल लुब्रिकेंट कौन सा है, मैग्नीशियम स्टीयरेट है, पॉलीथिलीन ग्लाइकोल है, मिनरल एसिड है, स्टीयरिक एसिड। तो वाटर सोल्यूबल है ना, उसमें आपके पॉलीथिलीन ग्लाइकोल्स आते हैं, PEG, polyethylene glycols. Okay, next question है which is an example of absorption base. तो मैंने आपको ऑइंटमेंट के बेस बताए थे, है ना, हाइड्रोकार्बन बेस, एब्जॉर्प्शन बेस भी उसमें आया था। तो एब्जॉर्प्शन बेस में कौन सा आता है, मैक्रोगोल होता है, coconut oil, PEG, polyethylene glycol, या फिर दिया है वूल फैट। तो एब्जॉर्प्शन बेस में हमने कौन कौन से देखे थे, वूल फैट देखा था, तो आपका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, वूल फैट। ओके, बाकी इसमें एब्जॉर्प्शन बेस में वूल फैट आता है, हाइड्रस वूल फैट भी आता है, वूल अल्कोहल आता है, बीज वैक्स आता है। Next, non ionic surfactant vesicles are termed as liposomes है, ट्रांसफेरोसोम्स है, इथोसोम्स है, नियोसोम्स। तो non ionic surfactant vesicles are termed as, इनको क्या कहेंगे, niosomes. Answer is option 4। Next है कोक्लियर मैग्नम का मतलब बताना है, 1 tumbler full, 1 dessert spoon full, 1 tea spoon full है, 1 टेबल स्पून फुल। तो कोक्लियर मैग्नम जो होता है इसका मतलब होता है ऑप्शन डी 1 टेबल स्पून फुल होता है कोक्लियर मैग्नम। ओके, देखिए कोक्लियर मैग्नम बोल दीजिए, कोक्लियर एम्पलम बोल दीजिए, कोक्लियर मैक्सिमम बोल दीजिए, इन तीनों का मतलब होता है 1 टेबल स्पून फुल। कोकल-, कोक्लियर मीडियम होता है 1 डेजर्ट स्पून फुल और कोक्लियर मिनिमम होता है 1 tea spoonful. Okay, next which is the process use to kill pathogenic bacteria in milk without affecting it nutrition value. ठीक है, देखिए विच इज द कौन सी प्रोसेस है यूज करेंगे पैथोजेनिक बैक्टीरिया मिल्क में जो पैथोजेनिक बैक्टीरिया को किल करने के लिए। देखिए पाश्चराइजेशन, ऑटोक्लेविंग, रेडिएशन स्टेरिलाइजेशन या गैस स्टेरिलाइजेशन। देखिए जो आपका इसके लिए मिल्क के लिए आपका पाश्चराइजेशन यूज करते हैं ना, ऑप्शन आपका ए बिल्कुल राइट हो जाएगा। Next, which of the following is an example of a natural emulsifying agent from animal source. ठीक है, तो आपका इमल्सिफाइंग एजेंट्स का भी एक आपको टेबल आपकी बुक में मिला है, अगर आपके पास, अ, सूटिक्स की आर एम मेहता की बुक है तो उसमें बहुत ही अच्छा टेबल दिया हुआ है, तो उसमें ना इमल्सिफाइंग एजेंट्स को आप पढ़ लेना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर ना क्वेश्चन बनते हैं। तो कौन से इमल्सिफाइंग एजेंट्स हैं जो एनिमल सोर्स से ऑब्टेन होते हैं। देखिए जिलेटिन दिया है, पैक्टिन दिया है, अकेशिया दिया है या कॉन्ड्रस दिया है। तो इसका आंसर आपका जिलेटिन हो जाएगा। जिलेटिन ऐसा इमल्सिफाइंग एजेंट है जो एनिमल सोर्स से ऑब्टेन होता है। आंसर इज ऑप्शन ए। देखिए नेचुरल इमल्सिफाइंग एजेंट्स जो एक तो आपके हैं वेजिटेबल सोर्स से ऑब्टेन होते हैं और एक एनिमल सोर्स से, ठीक है, और भी इसकी कैटेगरी होती है, मैंने सिर्फ यहाँ पे दो लिखी है। ओके, तो वेजिटेबल बाकी इसमें, अ, सिंथेटिक में आते हैं वो सारे, ठीक है। तो देखिए इसमें वेजिटेबल सोर्स से ऑब्टेन होती है, इसमें गम अकेशिया है, ट्रेगाकैंथ है, अगार, अगार होता है, पैक्टिन, स्टार्च और आइरिस मोस जिसको कॉन्ट्रस भी कहते हैं। ये सारे नेचुरल इमल्सिफाइंग एजेंट्स हैं जो आपके वेजिटेबल सोर्स से ऑब्टेन होते हैं। और जो नेचुरल इमल्सिफाइंग एजेंट्स जो ऑब्टेन होते हैं एनिमल सोर्स से, जिसमें आपका वूल फैट आता है, एग योक आता है, जिलेटिन जो आपको ऑप्शन में मिला था, है ना।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, H L B value of surfactant. तो एच एल बी वैल्यू जो है इसके ऊपर क्वेश्चन है। एच एल बी मतलब हाइड्रोफिलिक, इसका फुल फॉर्म भी पूछ लेते हैं, हाइड्रोफिलिक लिपोफिलिक बैलेंस होता है। क्या होता है? हाइड्रोफिलिक लिपोफिलिक, ध्यान रखना हाइड्रोफिलिक लिपोफिलिक बैलेंस होता है एच एल बी वैल्यू। ओके, तो सर्फेक्टेंट्स की एच एल बी वैल्यू की रेंज जो है थर्टीन टू फिफ्टीन जो है। देखिए H L B value of surfactant in the range of thirteen to fifty has applications has, ठीक है। तो आपको इसकी टेबल भी पढ़नी है एच एल बी वैल्यू की, ठीक है। तो ये एच एल बी स्केल जो है किसने दिया था? ग्रिफिन, एक साइंटिस्ट थे ग्रिफिन, उनके द्वारा दिया, दिया गया था। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आया हुआ है। ओके, तो देखिए जो H L B value thirteen to fifteen किसके डिटर्जेंट्स की होती है, इमल्सिफाइंग एजेंट्स की होती है, वेटिंग एजेंट्स की, एंटी फॉर्मिंग एजेंट्स की, ठीक है। तो थर्टीन टू फिफ्टीन जो होती है आपकी किसकी होती है? डिटर्जेंट्स की होती है। ऑप्शन आपका ए बिल्कुल राइट हो जाएगा। ओके, देखिए एच एल बी स्केल का जो ये एच एल बी वैल्यू का इसमें टेबल मैंने इंक्लूड करा हुआ है, देख लीजिए आप इसको। ओके, देखिए एक तरफ आपको सर्फेक्टेंट्स लिखे हुए, एक तरफ आपको एच एल बी वैल्यूज लिखी हुई है। एंटी फोमिंग एजेंट्स की एच एल बी वैल्यू कितनी होती है? वन टू थ्री होती है। फोमिंग एजेंट्स की एच एल बी वैल्यू कितनी होती है? एट होती है। Water in oil emulsifying agents की एच एल बी वैल्यू होती है थ्री टू सिक्स होती है। और oil in water emulsifying agents की एच एल बी वैल्यू होती है एट टू सिक्सटीन होती है। वेटिंग एजेंट्स की बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन आ गया, सेवन टू नाइन आपका वेटिंग एजेंट्स है, बहुत बार आ गया। डिटर्जेंट्स की थर्टीन टू फिफ्टीन होती है। सोल्यूबलाइजिंग एजेंट्स की एच एल बी वैल्यू कितनी होती है? सिक्सटीन टू एटीन होती है। ओके, तो ये सारी रेंज आपको याद होनी चाहिए। एग्जाम में आ, कुछ भी आपसे पूछ सकते हैं। अभी आपको डिटर्जेंट पूछा हुआ था, वेटिंग एजेंट्स भी आ सकता है, oil in water emulsifying agents कुछ भी पूछ सकते हैं। नहीं तो Latin term use for at bed time, at bed time पहले भी रिपीट हो चुका, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए अल्टरनिस ओरिज है, हैक नोक्टे है, ओरा या ओरा सोमनी। ओरा सोमनी होता है एट बेड टाइम, ऑप्शन आपका डी राइट हो जाएगा। ओके, बाकी अल्टरनिस ओरिज होता है एवरी टू our. Next है first pharmacy council of India was constituted in, तो फर्स्ट पीसीआई का कॉन्स्टिट्यूशन कब कब हुआ? देखिए फार्मेसी एक्ट जो है वो मैंने आपको कब बताया था? देखिए फार्मेसी अपना जो फार्मेसी एक्ट है वो तो नाइनटीन फोर्टी एट में आया, और जो फर्स्ट पीसीआई का कॉन्स्टिट्यूशन हुआ वो नाइनटीन फोर्टी नाइन में हुआ, एक साल बाद हुआ। ओके, तो आपका जो ऑप्शन थ्री हो जाएगा nineteen forty nine. Okay, next question क्या है? What is the minimum area which is required to start a retail drug store. बहुत ज़्यादा most of the repeated question है। अभी जो आपके एम्स के एग्जाम हो रहे थे ना उनमें तो बहुत ही ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुआ। देखिए minimum area required to start a retail drug store पूछे, या फिर पूछे minimum area which is required to start a wholesale drug store, दोनों के लिए आपका कितना होगा ऑप्शन? देखिए fifty square metre, ten square metre, hundred square metre, thirty square metre, ये टेन स्क्वायर मीटर हो जाएगा। ठीक है, देखिए अगर पूछे मतलब कि रिटेल ड्रग स्टोर के पूछा तो टेन हो गया, अगर पूछेंगे होलसेल के तो भी टेन, लेकिन कंबाइन मतलब कि रिटेल और होलसेल दोनों के लिए हो तो फिफ्टीन स्क्वायर मीटर याद रखना आपने, कि बहुत से बच्चों को इसमें कंफ्यूजन हो रहा था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, poison act was passed in the year. तो एक्ट उनके ईयर बहुत इंपॉर्टेंट है, मैंने वीडियो अपलोड करा भी हुआ है। ओके, तो, अ, पॉइजन एक्ट कब पास हुआ, 1919 दिया, 1954, 1949, 1955। तो आपका ऑप्शन ए हो जाएगा 1919, 1919 में पॉइजन एक्ट पास हुआ था। नेक्स्ट है form used for licence to sell stock और एग्जिबिट फॉर सेल और distribute by, uh, retail drug specified in schedule C C one. देखिए एक तो आपको शेड्यूल सी सी वन देखना है, इसमें सी सी वन के लिए मैंने आपको 21 बता रखा है ना, तो सी सी वन और इसके रिटेल के लिए, रिटेल के लिए क्या होता है, आपने कुछ भी लगाना, सिंपल जो है आपको 21 ही लिखना होता है। अगर होलसेल होता है तो आप 21 के आगे बी लगाते हैं, है ना, और लेकिन रिटेल के लिए आपने कुछ भी नहीं लगाना, सिंपल 21 होता है आपका, ठीक है। Form use for licence to sell stock और एग्जिबिट फॉर सेल और distribute by retail drug specified in schedule C C one. C C one की बात हो रही है, सिंपल आपका 21 आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। सी सी वन के लिए फॉर्म नंबर 21 हो जाएगा, किसके लिए, रिटेल, रिटेल के लिए। और होलसेल के लिए आपका क्या हो जाता, अगर यहाँ पर, अ, रिटेल की जगह होलसेल होता तो आप क्या कह देते, 21 बी कह देते आपका, ठीक है। तो आपका अभी इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन सी हो गया। ओके, तो देखिए ये, ये टेबल है जो आप इसको एक बार देख लीजिए। ओके, तो देखिए इसमें जो है एक तरफ तो क्या लिखे हुए हैं, लाइसेंस लिखे हुए हैं। ओके, देखिए आ, अगर होता है आपका other than those specified in schedule C C one X, other than C C one X के लिए हमें 20 याद रखना है, तो रिटेल है तो सिंपल 20 हो जाएगा। अगर रिस्ट्रिक्टेड लाइसेंस की बात है तो 20 ए याद रखना है। होलसेल के लिए आपने 20 के आगे बी लगाना है, और होलसेल विद मोटर व्हीकल होता है तो 20 के आगे दो बार बी लगाना है, बी बी। ओके, तो ये हो जाता है आपका other than those specified in schedule C C one X, other than C C one X. Okay, और शेड्यूल एक्स ड्रग की बात होती है तो उसमें आपने रिटेल और होलसेल दो ही याद रखने हैं। शेड्यूल एक्स के रिटेल के लिए आपका फॉर्म नंबर ट्वेंटी एफ आता है और होलसेल के लिए ट्वेंटी जी आता है। और अगर हो C C one excluding X, जो अभी क्वेश्चन में आपसे पूछा हुआ था सी सी वन, तो उसके लिए आपने 21 याद रखना है। रिस्ट्रिक्टेड के लिए 21 के आगे ए लगा दीजिए, होलसेल के लिए 21 के आगे बी लगा दीजिए, और होलसेल विद मोटर व्हीकल के लिए 21 के आगे दो बार बी लगा देंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। If the drug contain in filthy, putrid और decompose substance then is known as, ठीक है, अगर ड्रग में क्या है, फिल्थी, प्यूट्रिड या डिकम्पोज सब्सटेंस है तो उसे क्या कहेंगे, मिसब्रांडेड कहेंगे, अडल्टरेटेड, स्पूरियस है नन। तो मिसब्रांडेड में मैंने आपको क्या बताया था, if drug contain colour which is not prescribed, if it contain false और मिसलीडिंग स्टेटमेंट, या फिर not labelled in the prescribe manner, है ना। तो ये आपका था मिसब्रांडेड ड्रग, तो ये ऑप्शन काट देंगे तो आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी अडल्टरेटेड ड्रग। बाकी स्पूरियस ड्रग जो होती है आपकी सब्स्टिट्यूट होती है, इमिटेशंस होते हैं, रिजेंबल ड्रग होती है। ओके, तो हमारा जो आंसर है ऑप्शन बी हो गया, अडल्टरेटेड ड्रग हो जाएगी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is an antihistaminic drug. तो एंटी हिस्टामिनिक ड्रग कौन सी है? देखिए क्लोरोक्विन दिया है, क्लोरोक्विन कहाँ पढ़ते हो? एंटी मलेरियल ड्रग में पढ़ते हो, है ना। जो एंटी मलेरियल ड्रग होती है, ड्रग ऑफ चॉइस होती है प्रेगनेंसी में, जो मलेरिया है उसके लिए ड्रग ऑफ चॉइस आपकी क्लोरोक्विन होती है ना। तो क्लोरोक्विन तो एंटी मलेरियल में आती है, ऑप्शन कट गया। क्लोरफिनारामिन मैलिएट जो है आपकी एंटी हिस्टामिनिक ड्रग है, आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। क्लोरफिनारामिन मैलिएट क्या हमारी एंटी हिस्टामिनिक ड्रग में आता है। क्लोरमफेनिकोल जो है आपकी जो है ये ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक में आती है, टेट्रासाइक्लिन एंड क्लोरमफेनिकोल जो प्रोटीन सिंथेसिस को इनहिबिट कराती है। सिप्रोफ्लोक्सासिन जो है हमारे फ्लोरोक्विनोलोन्स में आते हैं, सिप्रोफ्लोक्सासिन, ओफ्लोक्सासिन जो डीएनए गायरेज को इनहिबिट कराते हैं, है ना, तो ये भी नहीं होगा। तो हमारी एंटी हिस्टामिनिक ड्रग में क्लोरोफिनारामिन मैलिएट ऑप्शन बी हो गया। नेक्स्ट है which of the following drug is not use in leprosy. Leprosy जिसका कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म क्या होता है? एक माइकोबैक्टीरिया होता है, माइकोबैक्टीरियम लेप्री होता है ना। तो माइक्रोबैक ये क्या है? एक माइकोबैक्टीरिया है, माइकोबैक्टीरियम लेप्री। लेप्रोसी को हैंसन डिजीज भी कहते हैं, हैंसन डिजीज है ना। और इसका कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म माइकोबैक्टीरियम लेप्री है। कौन कौन सी ड्रग इसमें यूज करते हैं? देखिए अभी पूछा कौन सी ड्रग इसमें नहीं यूज करनी। देखिए क्लोफाजिमिन, क्लोफाजिमिन तो क्या एक डाई है जो लेप्रोसी में यूज होती है। अगर आपसे पूछ ले कि कौन सी डाई है जो लेप्रोसी में यूज होती है, मतलब कि एंटी लेप्रोटिक होती है, तो आपकी क्लोफाजिमिन होती है। रिफाम्पिसिन, देखिए अगर आपसे पूछे ऐसी कौन सी एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग है, एंटी टीबी ड्रग है जो लेप्रोसी में भी यूज होती है, तो आप कहेंगे एक तो रिफाम्पिसिन है, दूसरी कौन सी है, इथियोनामाइड होती है, इथियोनामाइड होती है। ओके, ये दोनों एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग है which are also use in the leprosy, anti leprotic भी होती है। और डैप्सोन तो हमारा लेप्रोसी में यूज होता ही है, डाई अमीनो डाइफिनाइल सल्फोन होता है डैप्सोन, है ना। तो ये तीनों यूज होती है। तो नोट में क्या आ जाएगा आपका, लिवामिजोल आ जाएगा, लिवामिजोल, टेट्रामिजोल जो आपके एंथेलमेंटिक्स में आप लोग पढ़ते हैं, है ना। तो ऑप्शन डी राइट हो जाएगा हमारा। ओके, नेक्स्ट है identify the beta lactam antibiotic. तो बीटा लैक्टम एंटीबायोटिक में मैंने आपको कौन कौन सी बता रखी है, पेनिसिलिन बता रखी है, है ना, पेनिसिलिन होती है, सिफालोस्पोरिन होती है, और कौन सी होती है, कार्बापिनम्स होती है, मोनोबैक्टम्स होती है। ये हमारे बीटा लैक्टम एंटीबायोटिक्स में आते हैं। स्ट्रिप्टोमाइसिन दे रखा है जो आपके एमिनोग्लाइकोसाइड्स में आती है। स्ट्रिप्टोमाइसिन किस में आती है, एमिनोग्लाइकोसाइड्स में हमारी स्ट्रिप्टोमाइसिन आती है। क्लोरमफेनिकोल मैंने अभी आपको बताया ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक में टेट्रासाइक्लिन, क्लोरमफेनिकोल बता दी है ना। तो बचा क्या ऑप्शन, पेनिसिलिन। पेनिसिलिन क्या होती है, हमारी बीटा लैक्टम एंटीबायोटिक में आती है, इसमें बीटा लैक्टम रिंग प्रेजेंट होता है। Answer is option D penicillin, जो सेल वॉल पे एक्ट करती है, सेल वॉल के सिंथेसिस को इनहिबिट करा देती है। ओके, देखिए बीटा लैक्टम एंटीबायोटिक में पेनिसिलिन, सिफालोस्पोरिन्स, मोनोबैक्टम्स और कार्बापिनम्स। कार्बापिनम्स में आपकी इमिपिनम, मीरोपिनम, फेरोपिनम आता है। ठीक है, कार्बापिनम्स जो होते हैं इसमें इमिपिनम आता है, मीरोपिनम और फेरोपिनम आता है। नेक्स्ट है Tetracycline act by inhibition of protein synthesis by binding with. देखिए टेट्रासाइक्लिन जो आपकी ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक में आती है टेट्रासाइक्लिन, तो इसका जो काम है कैसे काम करती है, प्रोटीन सिंथेसिस को इनिबिट कराती है। क्या कराती है, इनिबिशन ऑफ प्रोटीन सिंथेसिस, तो इनिबिट कराती है, तो किससे बाइंड होती है, देखिए एसिटाइल कोएंजाइम है, thirty S ribosomal sub unit, fifty S ribosomal sub unit, cell wall. देखिए सेल वॉल पे तो आपकी एक्ट करती नहीं है ये, है ना, क्या कराती है, प्रोटीन सिंथेसिस को इनहिबिट कराती है। सेल वॉल पे तो हमारे जैसे पेनिसिलिन हो गई है ना, सिफालोस्पोरिन्स हो गई, वेनकोमाइसिन हो गई, बेसिट्रासिन हो गई, साइक्लोसीरिन हो गई, तो ये सेल वॉल पे एक्ट करती है। तो जो आपके टेट्रासाइक्लिन है प्रोटीन सिंथेसिस को इनहिबिट कराएगी, थर्टी एस राइबोसोमल सब यूनिट से बाइंड होती है, ऑप्शन आपका बी राइट हो जाएगा थर्टी एस। तो क्लोरमफेनिकोल जो होती है ना वो फिफ्टी एस से बाइंड होती है, ध्यान रखना है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, W H O recommended oral rehydration solution O R S does not contain. देखिए पोटाशियम क्लोराइड दिया है, एनहाइड्रस ग्लूकोज या ट्राइसोडियम सिट्रेट डाइहाइड्रेट है, सोडियम मेटाबाइसल्फाइट। तो इसमें क्या प्रेजेंट नहीं होता, ऑप्शन डी कहते हैं कि इसमें सोडियम बाइसल्फेट जो मेटाबाइसल्फाइट है ये प्रेजेंट नहीं है। तो जाइलोमेटाजोलिन इज यूज्ड एज, तो जाइलोमेटाजोलिन क्या है, एंटीपायरेटिक है, लोकल एनेस्थेटिक है, नेजल डिकंजेसेंट है, एस्ट्रिंजेंट है। तो ये क्या होता है, नेजल डिकंजेसेंट्स में आपका जाइलोमेटाजोलिन होता है और इसमें नेफाजोलिन भी आता है, ऑक्सीमेटाजोलिन भी आता है। तो ये जो होते हैं आपके, एक तो बात क्या है, इमिडाजोलिन कंपाउंड्स होते हैं ये, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, therapeutic index of a drug is an indicator of. तो थेरेप्यूटिक इंडेक्स जो होता है ना वो किसको इंडिकेट करता है, एफिकेसी को, सेफ्टी को, पोटेंसी को, टॉक्सिटी को। तो ये सेफ्टी को इंडिकेट करता है थेरेप्यूटिक इंडेक्स जो होता है, जो आप पढ़ते हो थेरेप्यूटिक इंडेक्स होता है जो होता है ना टी आई एल ई है ना, L D fifty by E D fifty का रेशियो होता है। ओके, तो जो ये किसको इंडिकेट करता है, सेफ्टी को, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा आपका। बहुत इंपॉर्टेंट थेरेप्यूटिक इंडेक्स का क्वेश्चन बहुत से एग्जाम में आया है। नेक्स्ट है identify the steroidal anti inflammatory drug. देखिए एक तो आपने पढ़े थे non steroidal anti inflammatory drugs पढ़े थे, है ना, नॉन स्टीरोइडल जैसे इसमें आपका डिक्लोफिनेक, एसिक्लोफिनेक, कीटोप्रोफन भी हमारा नॉन स्टीरोइडल में आया था, इंडोमिथेसिन भी आया था, है ना। तो प्रिडनिसोलोन क्या है, ये स्टीरोइडल एंटी इंफ्लेमेटरी एजेंट्स होता है, ध्यान रखना है। जो आपके जो एनसेड्स पढ़ते हो ना वो तो क्या non steroidal anti inflammatory agents होते हैं। अभी आपसे स्टीरोइडल पूछा है जिसमें आपका प्रिडनिसोलोन आ जाएगा। ओके, नेक्स्ट है methimazole is an example of. देखिए मैथिमाजोल होता है, कार्बिमाजोल होता है, है ना, कार्बिमाजोल होता है, और एक होता है प्रोपाइल थायोयूरासिल। तो ये हमारी क्या होती है, ये हमारी देखिए एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग नहीं होती, एंटी हाइपरलिपिडेमिक भी नहीं होती, एंटी नियोप्लास्टिक जो मतलब कि आपकी कैंसर में जो यूज होती है, anti cancer drug, anti malignant drug जिनको बोलते हैं, ये भी नहीं होती। तो ये हमारी एंटी थायराइड ड्रग में आती है। ऑप्शन हमारा डी बिल्कुल राइट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है pantoprazole sodium is used as, तो ये प्राजोल वाले मैंने क्या बताए थे आपको, प्राजोल वाले क्या होते हैं, पीपीआईज होते हैं, प्रोटॉन पंप इनहिबिटर होते हैं, पेंटोप्राजोल, लैंसोप्राजोल, ओमीप्राजोल, है ना। तो ये प्राजोल वाले क्या है आपके पीपीआईज प्रोटॉन पंप इनहिबिटर में आते हैं। तो क्वेश्चन देखिए क्या है, क्या प्रोटॉन पंप इनहिबिटर बस यही पूछा हुआ है। तो देखिए एसी इनहिबिटर, सी ए इनहिबिटर से कोलिनेस्ट्रेज जो है इनहिबिटर, ओके। तो जो है आपका पेंटोप्राजोल जो है ये प्रोटॉन पंप इनहिबिटर हो जाएगा। ए सी ई इनहिबिटर जो होते हैं आपके एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम इनहिबिटर, जिसमें आपके प्रिल वाली ड्रग आती है, लाइक कैप्टोप्रिल, लिसिनोप्रिल, इनालाप्रिल, है ना, कैप्टोप्रिल। तो प्रिल वाले आपके क्या होते हैं, angiotensin converting enzyme inhibitor. C A मतलब कि कार्बोनिक एनहाइड्रेज होगा, है ना। तो कार्बोनिक एनहाइड्रेज इनहिबिटर में जो आपके एसिटाजोलामाइड जैसे आता है, कार्बोनिक एनहाइड्रेज इनहिबिटर होता है एसिटाजोलामाइड, बाकी कोलिनेस्ट्रेज इनहिबिटर्स दिए हुए हैं। तो हमारा आंसर जो है पेंटोप्राजोल सोडियम जो होता है प्रोटॉन पंप इनहिबिटर में आता है, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following drug is administered as inhalation. तो इनमें से कौन सी ड्रग है इनहेलेशन से देंगे। देखिए थायोपेंटल, देखिए थायोपेंटल तो आपके जो इंट्रावीनस में आता है, है ना। फेनिटोइन दिया है, ये आपकी एंटी एपिलेप्टिक ड्रग होती है। बाकी डोमपेरिडोन आपकी एंटी एमेटिक में आती है। तो इनहेलेशन से आपका हेलोथेन दिया जाएगा, है ना, ऑप्शन डी राइट होगा। जो आप जनरल एनेस्थेटिक्स पढ़ते हैं ना, ठीक है, आपके जनरल एनेस्थेटिक्स में आपका इंटरा, एक तो इनहेलेशनल एनेस्थेटिक्स होते हैं और एक इंट्रावीनस होते हैं, ठीक है। तो इनहेलेशन में आपका ये हेलोथेन आता है, ओके, ऑप्शन जो है डी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है which of the following is anti metabolite chemotherapeutic agent. तो इनमें से कौन सी जो है एंटी मेटाबोलाइट कीमोथेरेप्यूटिक एजेंट, मतलब कि जो कैंसर वाली ड्रग है उसके क्लासिफिकेशन से सिंपल क्वेश्चन दिया हुआ है, ओके। तो एंटी मेटाबोलाइट में कौन सा आएगा, मिटोमाइसिन दिया है, फाइव फ्लोरोयूरासिल दिया, सिस्प्लेटिन। देखिए सिस्प्लेटिन तो highly emetic anti cancer drug होती है, हाईली एमिटिक होती है, ओके। और जो है साइक्लोस्पोरिन दिया है, ओके। तो जो आपका एंटी मेटाबोलाइट में आपका फाइव फ्लोरोयूरासिल आ जाएगा, ऑप्शन आपका बी राइट हो जाएगा, ओके। देखिए एंटी कैंसर ड्रग का क्लासिफिकेशन थोड़ा सा मैंने इंक्लूड करा हुआ है, आप लोग इसको रिवाइज कर सकते हैं। देखिए इसमें जो है एक तो होता है drug acting directly in cells, cytotoxic drugs होती है, जिसमें हमारे अल्काइलेटिंग एजेंट्स आते हैं। अल्काइलेटिंग एजेंट्स में भी हमारे एक तो नाइट्रोजन मस्टर्ड्स आते हैं, नाइट्रोजन मस्टर्ड में हमारा मीक्लोरिथामिन या मस्टिन एचसीएल आता है, साइक्लोफॉस्फेमाइड, आईफॉस्फेमाइड, क्लोरम्ब्यूसिल और मेल्फलान, ओके, ये नाइट्रोजन मस्टर्ड्स होते हैं। फिर आपके इथाइलिन इमीन्स, मतलब कि अल्काइलेटिंग एजेंट्स ही चल रहा है ये, उसमें इथाइलिन इमीन्स में थायोटिपा, अल्काइल सल्फोनेट्स में ब्यूसल्फन, नाइट्रोसोयूरियाज में कार्मस्टिन, लोमस्टिन, ट्रायजिन्स में डाकार्बाजीन आता है। ये सारे क्या अल्काइलेटिंग एजेंट्स हैं। अब आपके एंटी मेटाबोलाइट्स पूछे हुए हैं जो आपसे क्वेश्चन में पूछा हुआ था। एंटी मेटाबोलाइट्स में हमारे फोलेट एंटागनिस्ट होते हैं, प्यूरिन एंटागनिस्ट होते हैं, एक पिरिमिडिन एंटागनिस्ट लिखे हुए हैं, ओके। तो ये फोलेट एंटागनिस्ट में मिथोट्रिक्सेट आता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट ड्रग है हमारी मिथोट्रिक्सेट। प्यूरिन एंटागनिस्ट में six mercaptopurine, six thioguanine, एजाथायोप्रिन और फ्लूडायराबिन आता है। और पिरिमिडिन एंटागनिस्ट में क्या आता है, फाइव फ्लोरोयूरेसिल आता है और साइटाराबिन जो साइटोसिन अरेबिनोसाइड है। ओके, ये आपके एंटी मेटाबोलाइट हो गए। फिर आपके जो है विनका, विनका पढ़ते हो ना, जब कोग्नोसी में विनका पढ़ते हो कि विनका एंटी कैंसर, कैंसर के लिए यूज किया जाता है, है ना, चिल्ड्रन में ल्यूकीमिया के ट्रीटमेंट के लिए विनका दिया, दिया जाता है ना। तो विनका एल्कलॉइड में विनक्रिस्टिन, विनब्लास्टिन जो इंडोल एल्कलॉइड्स होते हैं। ओके, तो ये जो है विनक्रिस्टिन को, इनको विन भी लिखा हुआ है इसमें, ठीक है। विनक्रिस्टिन, विनब्लास्टिन विनका एल्कलॉइड है जो यूज होते हैं। टैक्सेन्स में पैक्लिटैक्सेल, डोसीटैक्सेल आता है। एपिपोडोफाइलोटॉक्सिन्स में एटोपोसाइड आता है। कैम्प्टोथेसिन एनालॉग में टोपोटिकन, इरिनोटेकन। और एंटीबायोटिक्स जो होती है उसमें एक्टिनोमाइसिन डी या dactinomycin, doxorubicin, daunorubicin, rubidomycin, mitoxantrone, bleomycin, mitomycin C, ये सारी एंटी कैंसर एंटीबायोटिक होती हैं। मिसलेनियस ड्रग्स जो होती है ना उसमें hydroxy urea, L asparagine, procarbazine, cisplatin, carboplatin, imatinib. Okay, और फिर एक, एक ये तो साइटोटॉक्सिक ड्रग हो गई। अब एक होती है ड्रग जो हॉर्मोन्स को ऑल्टर करती है, हॉर्मोन्स के एनवायरनमेंट को, ड्रग ऑल्टरिंग हार्मोन मिल्यू, मतलब कि हॉर्मोन्स के एनवायरनमेंट को ऑल्टर करती है। उसमें ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स में प्रेडनिसोलोन आ जाता है, एस्ट्रोजन्स में फॉस्फेस्टिरोल, इथिनाइल फॉस्फे, इथिनाइल एस्ट्राडायोल आता है, सेलेक्टिव एस्ट्रोजन रिसेप्टर मॉड्यूलेटर में टैमोक्सीफिन, टोरेमिफिन आया है। ओके, तो ये भी पूछा हुआ एग्जाम में question. Selective estrogen receptor down regulator में फल्वेस्ट्रेंट आता है। एरोमेटेज इनहिबिटर बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया, एरोमेटेज इनहिबिटर कौन सा है, लिट्रोजोल और एनास्ट्रोजोल। एंटी एंड्रोजन में flutamide, bicalutamide. Five alpha reductase inhibitor भी बहुत बार एग्जाम में आ गया, फिना जो है फिनास्टेराइड और ड्यूटास्टेराइड। एंटी एंड्रोजन में फ्लूटामाइड और बाइकैल्यूटामाइड है। ओके, और G N R H analogue में नेफरेलिन, ट्रिप्टोलिन, प्रोजेस्टिन में हाइड्रोक्सी प्रोजेस्टेरोन आ जाएगा। ओके, ये सारी हमारी क्या है एंटी कैंसर ड्रग का थोड़ा सा क्लासिफिकेशन मैंने आपको रिवाइज कराया। Let's select the non catecholamine from the following. तो नॉन कैटिकोलामिन कौन सा है? देखिए कैटिकोलामिन जो आपके एंडोजीनस कैटिकोलामिन, मैंने आपको कौन कौन सी ड्रग बताई थी बताइए। एंडोजीनस कैटिकोलामिन में हमारा आता है एड्रेनलिन आता है, नोर एड्रेनलिन आता है और क्या आता है डोपामिन आता है। तो ये हमारे क्या है एंडोजीनस कैटिकोलामिन होते हैं। देखिए एपिनेफ्रिन जो आपका एड्रेनलिन होता है, है ना, नोर एड्रेनलिन मतलब कि नोर एपिनेफ्रिन, ओके, आइसोप्रिनालिन दिया है और हिस्टामिन दिया है, ठीक है। तो देखिए एंडोजीनस कैटिकोलामिन में तो हमारा एड्रेनलिन, नोर एड्रेनलिन, डोपामिन आता है। देखिए आइसोप्रिनालिन में भी ये भी कैटिकोलामिन है, ठीक है। तो नॉन कैटिकोलामिन में हमारा ऑप्शन डी हिस्टामिन आ जाएगा, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है पिरिमिडोन इज, तो पिरिमिडोन किस में आता है? जो आपकी एंटी एपिलेप्टिक ड्रग होती है ना उसमें आपका पिरिमिडोन आता है। देखिए एंटीटसिव्स दिया, anti hypertensives, antibiotics, anti convulsant. Anti convulsant या एंटी एपिलेप्टिक एक ही बात होती है, तो ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। एंटी कन्वल्सेंट्स ड्रग में आपका जो है पिरिमिडोन आता है। ओके, देखिए एक बार एंटी एपिलेप्टिक ड्रग का क्लासिफिकेशन देख लीजिए। बार्बिचुरेट्स में फिनोबार्बिटोन आता है, डीऑक्सी बार्बिचुरेट्स जो आपको दिया हुआ है पिरिमिडोन ऑप्शन में दिया हुआ था ना, डीऑक्सी बार्बिचुरेट होता है ये। ओके, हाइडेंटोइन में मैं आपको हमेशा फेनिटोइन के बारे में बताती हूँ कि हाइडेंटोइन डेरिवेटिव होता है, फोस्फेनिटोइन भी है इसमें। इमिनोस्टिल्बिन्स में कार्बामाजिपिन आता है, ऑक्स कार्बाजिपिन आता है। सक्सिनिमाइड में इथोसक्सीमाइड आता है, एलिफेटिक कार्बोक्सिलिक एसिड डेरिवेटिव्स में वोल्प्रोइक एसिड एंड डाइवाल्प्रोइक्स, ठीक है। बेंजोडायाजिपिन्स में clonazepam, diazepam, lorazepam, clobazam. Phenyl triazines में लैमोट्रिगिन आता है। साइक्लिक गाबा एनालॉग में गाबापेंटिन, न्यूअर ड्रग में आपकी विगाबेट्रिन, टियागेबिन, टोपिरामेट, जोनिसमाइड, लिवटिरासिटाम। तो ये सारी आपकी एंटी एपिलेप्टिक ड्रग्स है। नेक्स्ट है आइडेंटिफाई द कॉक्स टू इनिबिटर। देखिए कॉक्स टू भी इनिबिटर में मतलब कि आपके कॉक्सिब आपने याद रखना है। देखिए डिक्लोफिनेक दिया है, वेल्डिकॉक्सिब दिया, इंडोमिथासिन दिया, मॉर्फिन दिया है। कॉक्स टू में कॉक्सिब वाले ड्रग आते हैं, कौन सी है कॉक्सिब वाली? आपको वेल्डिकॉक्सिब दी हुई है ना, ऑप्शन आपका बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है Argenia maritima is used as. देखिए परगेटिव है, कार्डियोटोनिक है, कार्मिनेटिव है, एंटी इन्फेक्टिव है। देखिए अर्जिना मैरिटिमा जो स्क्वील पढ़ते हो ना आप लोग, स्क्वील, स्क्वील में एक तो इंडियन स्क्वील होती है, यूरोपियन स्क्वील होती है। यूरोपियन स्क्वील जो होती है ना वो आपकी अर्जिना मैरिटिमा होती है। ओके, इंडियन स्क्वील तो अर्जिना इंडिका होती है, यूरोपियन स्क्वील अर्जिना मैरिटिमा होती है। तो इस स्कूल, स्कूल की फैमिली तो हमें पता ही है लिलिएसी होती है ना। तो आपका जो स्क्वील क्या होती है, कार्डियोटोनिक होती है, आपके ऑप्शन आपका बी राइट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है Keller Killiani test is use to detect. तो किलर किलियानी टेस्ट किसके लिए होता है? डिजिटॉक्सी, डिजिटॉक्सीजेनिन, डिजिटॉक्सोज, डिजॉक्सीजेनिन, जीटॉक्सीजेनिन। तो ये देखिए डिजिटॉक्सोज जो है उसके लिए किलर किलियानी टेस्ट होता है हमारा। Okay, next question, as per the morphological classification of natural drug quassia belong to which part of plant. तो क्वेशिया कौन सा पार्ट क्वेशिया का यूज होता है? देखिए फ्रूट है, सीड है, वुड है या लीव्स। तो ये आपके ऑप्शन सी हो जाएगा, वुड यूज होता है क्वेशिया का। ओके, देखिए क्वेशिया जो है इसका सिनोनिम क्या होता है? बिटर वुड। इसका सिनोनिम में ही पता लग रहा है कि क्या वुड है। इसका सोर्स है dried stem wood of Picrasma excelsa और family Simaroubaceae. Okay, next question है as per the taxonomical classification of natural drug colchicum belongs to family. Colchicum की फैमिली आप लोगों से पूछी है। कॉल्चिकम जो है आपका एमिनो एल्कलॉइड्स में कॉल्चिकम आता है। ओके, कॉल्चिकम ऑटोमनेल इसका सोर्स होता है, लिलिएसी इसकी फैमिली होती है। कॉल्चिकम की फैमिली क्या होती है? देखिए ग्रामिनी दिया है, रूटेसी, लिलिएसी, सोलानेसी। तो कॉल्चिकम की फैमिली क्या होती है? लिलिएसी जो है हमारे कॉल्चिकम की फैमिली होती है। इसमें कॉल्चिसिन प्रेजेंट होता है। कॉल्चिकम में क्या है? कॉल्चिसिन प्रेजेंट होता है। और कॉल्चिसिन जो होता है ये आपका गाउट में, एक्यूट गाउट में यूज किया जाता है। नेक्स्ट है balsam of tolu contain what percent of free cinnamic acid? Fifty to sixty, two to three, twelve to fifteen या थर्टी टू फोर्टी। तो ट्वेल्व टू फिफ्टीन परसेंट जो फ्री सिनेमिक एसिड प्रेजेंट होता है किसमें? बाल्सम ऑफ टोलू में। Answer is option C. Okay, देखिए बाल्सम ऑफ टोलू जो है इसका सोर्स है मायरो Balsamum, families Leguminosae. Balsam of tolu जो है इसमें 12 to 16% free cinnamic acid present होता है, about 8% of free benzoic acid and balsam of tolu जो एज ए एक्सपेक्टोरेंट यूज किया जाता है। जब मैंने आपको एक्सपेक्टोरेंट बताए थे उसमें आप बताया था वस्का, बाल्सम ऑफ टोलू है ना, ये सब आपके एक्सपेक्टोरेंट होते हैं। Next, which of the following is a method of adulterating the drug. Drug या अडल्ट्रेशन के कौन से मेथड है? देखिए रिप्लेसमेंट बाय एग्जॉस्टेड ड्रग, मतलब कि जो एग्जॉस्टेड ड्रग है जिसमें, जिसमें कि कोई भी वोलेटाइल ऑयल प्रेजेंट ही नहीं है ना, कोई भी केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट ही प्रेजेंट नहीं है, उसे रिप्लेस कर देंगे, या फिर substitution by artificially manufactured substance, या बोथ या नन। देखिए दोनों ही अडल्ट्रेशन के मेथड है, तो हमारा ऑप्शन सी बोथ हो जाएगा। नेक्स्ट है as per the pharmacological classification of natural drug which of the following pair of pharmacological action drug is correct. कौन सा पेयर करेक्ट है? देखिए एक तरफ तो जैसे कार्मिनेटिव कोरिएंडर, मतलब कि यूज लिखा हुआ है ड्रग का, कि जो कोरिएंडर है एज अ कार्मिनेटिव यूज होता है, डिजिटालिस का कार्डियोटोनिक, तो बताना है आपको दोनों सही है या फिर एक भी सही नहीं है। देखिए कोरिएंडर जो धनिया होता है, कोरिएंड्रम सटाइवम अम्बेलिफेरस फ्रूट है धनिया, है ना, तो ये कार्मिनेटिव होता है, बिल्कुल सही लिखा हुआ है। ओके, कोरिएंडर जो है धनिया की बात हो रही है, कोरिएंड्रम सटाइवम, और इसमें ना डी लिनालूल भी इसी में प्रेजेंट है, डी लिनालूल जो होता है 90% तक प्रेजेंट होता है। ओके, डिजिटालिस जो आपका कार्डियक ग्लाइकोसाइड्स में आता है, तो ये जैसे हमने देखा स्क्विल कार्डियोटोनिक होती है, ऐसे डिजिटालिस भी हमारा कार्डियोटोनिक होता है, तो दोनों सही लिखे हुए तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा, बोथ। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, in the context of carminative and gastrointestinal regulators which statement is correct regarding coriander. Coriander धनिया की बात हो रही है, जो अभी मैंने बताया आपका कोरिएंड्रम सटाइवम अम्बेलिफेरी फैमिली होती है, कौन सा स्टेटमेंट कह रहे करेक्ट है? देखिए its colours is yellowish brown to brown, its odour is not aromatic, both are correct, only A correct. तो इसका देखिए सिर्फ जो है ए ही करेक्ट दिया हुआ है, ठीक है, कि इसका जो कलर है येलोइश ब्राउन टू ब्राउन होता है, बाकी ऑर्डर जो है एरोमेटिक, इसमें लिखो नॉट एरोमेटिक, इसका ऑर्डर एरोमेटिक होता है। ओके, ऑप्शन आपका डी राइट हो जाएगा कि सिर्फ ए करेक्ट दिया हुआ है। देखिए माइक्रो मैक्रोस्कोपिक करेक्टर जब कोरिएंडर के देखते हो तो कलर तो येलोइश ब्राउन टू ब्राउन होता है, ऑर्डर एरोमेटिक होता है, टेस्ट स्पाइसी करेक्टरिस्टिक होता है, शेप क्या है कोरिएंडर क्या है, सब ग्लोबुलर क्रीमोकार्पस फ्रूट होता है। Okay, synonym for aconite, aconite का सिनोनिम बताना है, जैबोरंडी, क्राओफिक, सर्पगंधा या मोंकशूड। तो एकोनाइट का सिनोनिम होता है आपका मोंकशूड होता है, ऑप्शन आपका बचनग भी होता है इसका। ओके, ऑप्शन डी बिल्कुल राइट हो जाएगा आपका। ओके, बाकी कोल्चिकम का मिडो सैफरन सीड लिखा हुआ है, और जो है रोवोल्फिया का सर्पगंधा छोटा चंद होता है, क्राओफिक जो दिया हुआ था किसका दिया हुआ था, नक्स वोमिका का होता है। एकोनाइट का देखिए इसमें सोर्स लिखा हुआ एकोनिटम नेपेलस होता है, रेनकुलेसी फैमिली होती है। मेन केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स में आपका एकोनिटीन आता है जो डाइटर्पिन एल्कलॉइड होता है। एकोनाइट हाईली पॉइजनस ड्रग होती है, ठीक है, और जो इसके सब्स्टिट्यूट होते हैं ना, ठीक है, क्या है सब्सटीट्यूट्स ऑफ एकोनाइट? तो सब्सटीट्यूट्स में आपका इंडियन एकोनाइट आता है जो एकोनिटम चैसमेंथम होता है, एक जापानीज एकोनाइट होता है जो एकोनिटम यूनिसिनाटम होता है। तो ये दोनों क्या है सब्सटीट्यूट है आपके एकोनाइट के। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है refractive index of castor oil. Castor oil का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बताइए कितना होता है। तो ये चार आपको वैल्यूज दे रखे हैं, तो इस टाइप के क्वेश्चंस ना कभी कभी एग्जाम में आ जाते हैं, तो ये तो सभी के लिए एक जैसे होते हैं क्योंकि इतना तो कोई याद भी नहीं कर सकता है ना। तो ये होता है आपका one point four seven five eight से one point four seven nine eight होता है। नेक्स्ट कैस्टर ऑयल के बारे में लिखा हुआ है, इसको रिसिनस ऑयल भी बोलते हैं, और सोर्स क्या है रिसिनस कॉम्युनिस, फैमिलीज यूफोर्बिएसी, इसमें रिसिनोलिक एसिड प्रेजेंट होता है, ठीक है, जो कैस्टर ऑयल की विस्कोसिटी के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, और कैथार्टिक एक्शन जो होता है ना उसके लिए भी आपका रिसिनोलिक एसिड ही रिस्पॉन्सिबल होता है। नेक्स्ट है amoebic dysentery is caused by. तो अमीबिक डिसेंट्री जिसे क्या बोलते हैं अमीबियासिस, अमीबियासिस का कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म बताना है। एंटामीबा हिस्टोलिटिका है, ई कोलाई है, स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनिया, ट्राइकोफाइटोन है। तो जो, जो आपका अमीबियासिस जो है is caused by Entamoeba histolytica, option आपका ए राइट हो जाएगा। Okay, next typhoid fever in human being is caused by. तो टाइफॉइड जो है जिसको एंटेरिक फीवर भी बोलते हैं ना, इसके लिए जो आपका विडाल टेस्ट पढ़ते हो है ना, टाइफॉइड के लिए कौन सा विडाल टेस्ट है, तो इसके कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म बताना है। ट्राइकोफाइटोन दिया, साल्मोनेला टाइफाई दिया, सूडोमोनाज, अ, न, जो है विवैक्स है, नन। तो आपका एस टाइफी पढ़ते हैं, साल्मोनेला टाइफाई जो होता है टाइफॉइड फीवर का पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म होता है, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। ओके, तो देखिए आपको डिजीज और उनके पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म का ये टेबल मैंने आपको प्रोवाइड करा भी रखा है, इसमें भी मैंने इंक्लूड कर दिया, एक बार रिवाइज कर लेते हैं। टाइफॉइड का जो पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म कौन सा होता है, साल्मोनेला टाइफाई होता है। कोलेरा का क्या होता है, विब्रियो कोलेरा जो कोमा शेप बैक्टीरिया होता है ना। सिफिलिस का ट्रिपोनेमा पैलिडियम जो होता है, बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन आया, ये स्पायरोचीट होता है। प्लेग का यर्सिनिया पेस्टिस होता है, पास्चुरल पेस्टिस भी बोल सकते हैं। ट्यूबरकुलोसिस का एक माइकोबैक्टीरिया है जो क्या है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस। लेप्रोसी का भी माइकोबैक्टीरिया है जो क्या है माइकोबैक्टीरियम लेप्री। डिप्थीरिया का कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म है कॉर्नीबैक्टीरियम डिप्थीरी। टिटेनस का क्लोस्ट्रीडियम टिटानी। फूड पॉइजनिंग का है, फूड पॉइजनिंग कौन कॉज कराता है, क्लोस्ट्रीडियम बोटुलिनम। स्कार्लेट फीवर, अ, का कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म क्या है, स्टेफाइलोकोकस स्कारलेंटी। मैनिंजाइटिस के लिए निजेरिया मैनिंजाइटिस। वूपिंग कफ को पर्टूसिस भी बोलते हैं, इसका कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म क्या है, बोर्डेटेला पर्टूसिस है। Trachoma is caused by Chlamydia trachomatis. Gonorrhoea का है Neisseria gonorrhoeae. Amoebiasis is caused by Entamoeba histolytica जो हमारे क्वेश्चन में भी पूछा भी हुआ था। चिकन पॉक्स का है वेरिसेला जूस्टर वायरस होता है। Chicken pox is caused by virus, कौन सा वायरस है, varicella zoster virus. Filariasis is caused by Wuchereria bancrofti. Okay, filariasis के कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म क्या होता है, वुचेरेरिया बैंक्रोफ्टी होता है। मीजल्स का है रुबियोला वायरस होता है। ओके, तो ये हमारी कुछ डिजीज और उनके कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म हम लोगों ने देख लिए। नेक्स्ट है AIDS is widely diagnosed by. तो एड्स की डायग्नोसिस के लिए कौन सा टेस्ट है, विडाल टेस्ट तो मैंने आपको किसके लिए बताया था, टाइफॉइड के लिए बताया अभी। एलिसा टेस्ट है, क्रोमेटोग्राफी है, नन। तो एड्स के लिए आपका एलिसा टेस्ट हो जाएगा, ऑप्शन बी। ओके, नेक्स्ट है most abundant class of immunoglobulin in the body. तो इम्यूनोग्लोबुलिन हमने लास्ट वीडियो में पढ़ा था, क्या पढ़ा था? मोस्ट अबंडेंट इम्यूनोग्लोबुलिन कौन सी बताई मैंने आपको, बताइए? आईजीजी, आईजीए, आईजीडी और आईजीई। तो आईजीजी होती है मोस्ट अबंडेंट हमारी इम्यूनोग्लोबुलिन जो होती है आईजीजी होती है ना, जो प्लासेंटा को भी क्रॉस करके फिटस को भी इम्यूनिटी प्रोवाइड कराती है। नेक्स्ट है in vasectomy the cut out part is, तो वैसेक्टोमी में कट आउट पार्ट क्या होता है? टेस्टिस, सेमिनल वेसिकल्स, प्रोस्टेट और वास डिफरेंस, ठीक है। तो इसमें कट आउट पार्ट क्या होता है? वास डिफरेंस होता है। ऑप्शन आपका डी राइट हो जाएगा। देखिए वैसेक्टोमी में क्या करते हैं, बोथ वास डिफरेंस और टाइड और कट, तो ये मेल स्टेरिलाइजेशन के लिए वैसेक्टोमी यूज होता है और फीमेल स्टेरिलाइजेशन के लिए ट्यूबेक्टोमी यूज होता है। इसमें क्या करते हैं, बोथ फैलोपियन ट्यूब को टाइड कर देते हैं या फिर कट कर देते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, amount of volume of air which can be inspired और एक्सपायर्ड नॉर्मली। नॉर्मली जो वॉल्यूम ऑफ एयर जो है इंस्पायर और एक्सपायर करते हैं उसे क्या कहेंगे? देखिए जो नॉर्मली जो इंस्पायर और एक्सपायर किया जाता है वो आपका होता है टाइडल वॉल्यूम। टाइडल वॉल्यूम जो है इसकी ये कितना होता है, 500 एम एल होता है। ये भी एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है, आपने ध्यान रखना है। ओके, देखिए टाइडल वॉल्यूम क्या होता है, volume of air normally inspired और expired in one breath without any effort. It is about 500 M L in the average human adult male में कितना होता है, 500 एम एल होता है। Next about 70% of carbon dioxide in blood is transported in the form of dissolved CO2, bicarbonates, carb amino haemoglobin या कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन। तो 70% जो, अ, CO2 होती है वो ट्रांसपोर्टेड होती है in the form of bicarbonate. Option आपका बी राइट हो जाएगा। ओके, देखिए about 70% carbon dioxide transported as sodium bicarbonate as CO2 diffuse into blood plasma, large part of it, ठीक है, ठीक है, तो लार्ज पार्ट जो है कंबाइन होता है किसके, वाटर के साथ में, to form carbonic acid in the presence of enzyme carbonic anhydrase. Okay, next है rennin is a hormone secreted by. तो रेनिन क्या है, एक हार्मोन है, कहाँ से सिक्रेट होता है, लीवर, पेनक्रियाज, किडनी या ओवरी। तो देखिए किडनी में आपकी जेजी सेल्स होती है, जक्स्टा ग्लोमेरुलर सेल्स जो होती है किडनी की, वहाँ से रेनिन सिक्रेट होता है। ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। रेनिन क्या है, हार्मोन है, secreted by the juxta glomerular cells of the kidney. Okay, next question क्या है, vomiting centre is situated in. तो वॉमिटिंग सेंटर कहाँ होता है, पोन्स, सेरिब्रम, सेरिबैलम है, मेडुला ओब्लोंगेटा। तो वॉमिटिंग सेंटर जो होता है मेडुला में होता है। ऑप्शन आपका डी राइट हो जाएगा, medulla oblongata. Next, which of the following is not part of neuron. Neuron का पार्ट कौन सा नहीं है? देखिए एक्सोन है, डेंड्रोन है, सेल बॉडी है, हीमोग्लोबिन है। तो देखिए सिंपल, कितना सिंपल क्वेश्चन है, हीमोग्लोबिन ही नहीं होगा, बाकी एक्सोन, डेंड्रोन, सेल बॉडी ये सारे जो है न्यूरॉन्स के पार्ट होते हैं। ओके, देखिए जो है हमारा इसका नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है channel of distribution does not include which of the following. तो चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन में जो है क्या इंक्लूड नहीं है? देखिए होलसेलर्स है, ट्रांसपोर्ट एजेंसीज है, रिटेलर्स या प्रोड्यूसर्स, ठीक है। तो चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन में कौन सा इन्वॉल्व नहीं है? ट्रांसपोर्ट एजेंसीज इन्वॉल्व नहीं होती, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। Next which of the following the simplest form of business organisation. देखिए कॉर्पोरेशन है, प्रोप्राइटरशिप है, प्राइवेट लिमिटेड है, पब्लिक लिमिटेड। तो सिंपलेस्ट फॉर्म आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, प्रोप्राइटरशिप। ओके, नेक्स्ट है जेनेटिक इंडस्ट्री कवर। तो जेनेटिक इंडस्ट्री में क्या आता है? ऑयल एक्सप्लोरेशन आता है, कॉस्मेटिक आता है, कैटल ब्रीडिंग है, माइनिंग। तो जेनेटिक इंडस्ट्री में कैटल ब्रीडिंग आ जाएगा, ऑप्शन आपका सी राइट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट टेंजिबल और intangible accounts are refer to as. तो टेंजिबल और इंटेंजिबल अकाउंट्स जो होते हैं इन्हें क्या कहेंगे? पर्सनल अकाउंट। तो पर्सनल अकाउंट जो कोई पर्सन से रिलेटेड होता है वो होते हैं ना। परमानेंट अकाउंट है, टेम्परेरी अकाउंट है, रियल अकाउंट। तो ये आपके रियल अकाउंट में आ जाता है, टेंजिबल और इनटेंजिबल अकाउंट्स जो होते हैं। ओके, देखिए जो आपके जो अकाउंट्स का क्लासिफिकेशन जो आप देखते हैं तो आंसर तो हमारा ऑप्शन फोर हो गया, रियल अकाउंट। देखिए क्लासिफिकेशन जो देखते हैं उसमें पर्सनल अकाउंट आता है, रियल अकाउंट आता है, नॉमिनल अकाउंट। तो पर्सनल में हमने क्या देखा, टेंजिबल और इंटेंजिबल अकाउंट होते हैं, ये आपके रियल अकाउंट में आते हैं। रियल अकाउंट में आपके टेंजिबल और इंटेंजिबल आ गए। ओके, बाकी पर्सनल, रियल और नॉमिनल तीन टाइप के होते हैं। तो देखिए एक बार थोड़ा सा देख लीजिए, पर्सनल में क्या होता है, these account type जो पर्सन से रिलेटेड होते हैं, ठीक है। तो these person, ये नेचुरल पर्सन जैसे हम लोग हैं, जैसे किसी का नाम है राज, किसी का भी नाम राम ले लीजिए, ठीक है। तो मतलब कोई पर्सन है या फिर ये आर्टिफिशियल भी हो सकते हैं। This person can also be artificial person, like कोई फर्म का नाम है, पार्टनरशिप फर्म है, कंपनी है, ये सब हो सकते हैं। ओके, बाकी रियल अकाउंट है, रियल अकाउंट में हमने टेंजिबल और इंटेंजिबल देखे। रियल अकाउंट्स टाइप्स ये होते हैं, इसमें क्या होता है, रिलेटेड टू असेट और properties, they are further classified as tangible और इंटेंजिबल। टेंजिबल जिनको हम छू सकते हैं, इंटेंजिबल जो मतलब कि जिनको हम छू नहीं सकते। टेंजिबल में क्या है, these include asset that have physical existence जिनका होता है, जिनको हम टच कर सकते हैं, तो जैसे बिल्डिंग हो गया, कैश हो गया, स्टेशनरी इन्वेंट्री हो गया। इंटेंजिबल में आपको जो जिनको आप टच नहीं कर सकते, these assets do not have physical existence and can not be touched, however these can be measured in term of money and have value, जैसे गुडविल हो गया, पेटेंट हो गया, कॉपीराइट हो गया और ट्रेडमार्क हो गया। ओके, बाकी एक आपका आता है नॉमिनल अकाउंट। नॉमिनल अकाउंट होते हैं these account type are related to the income और गेन्स एंड एक्सपेंसेस, एक्सपेंसेस और लॉस, ठीक है। तो इनकम और एक्सपेंसेस जो है ये आपका नॉमिनल अकाउंट में आएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, training program conducted for newly recruited employee is known as advancement program है, इंडक्शन प्रोग्राम, रोटेशन या मॉक प्रोग्राम। तो ये आपके इंडक्शन प्रोग्राम होते हैं ना, ऑप्शन आपका बी राइट हो जाएगा। नहीं तो PTC pharmacy and therapeutic committee की बात हो रही है, PTC plays important role in, देखिए ड्रग की सेफ्टी में रोल है इसका, एडीआर एडवर्स ड्रग रिएक्शन की मॉनिटरिंग में, इमरजेंसी ड्रग लिस्ट या ऑल, देखिए सभी में ही रोल है इसका, ऑप्शन डी आपका ऑल राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट है following statement of unit dose system are correct. देखिए unit, unit dose dispensing system जो होता है, यूनिट डोज सिस्टम, उसकी बातें लिखी हुई है, कौन सी बात सही है बताइए। देखिए patient are charged only for those medications which are consumed by him. तो यूनिट डोज डिस्पेंसिंग सिस्टम में यही होता है कि जो भी मेडिसिन लेते हैं उसी का चार्ज देना होता है। Patients are charged only for those medications which are consumed by him. Okay, next, it reduces the medication error since the pharmacist checks a copy of physician's original order. It avoid wastage of drug. Less space is required as compared to bulky floor stock. It allow the nurse more time for direct patient care. या फिर ऑल। देखिए सारी बातें यूनिट डोज डिस्पेंसिंग सिस्टम की सही लिखी हुई है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन जो है लास्ट वाला एफ हो जाएगा, ऑल। ओके, नेक्स्ट है which of the following is not mechanical antidote. तो इनमें से मैकेनिकल एंटीडोट कौन सा नहीं है? एग है, फैट एंड ऑयल्स है, चारकोल्स है, ईडीटीए। तो मैकेनिकल में नहीं आता कौन सा, ईडीटीए नहीं आएगा, ऑप्शन डी आपका राइट हो जाएगा, है ना। मैकेनिकल एंटीडोट क्या कराते हैं, prevent the absorption of poisons के एब्जॉर्प्शन को प्रिवेंट कराते हैं, जैसे इसमें आपका चारकोल होता है, है ना, कैओलिन होता है। जैसे advice given to the patient taking diazepam, किसी पेशेंट्स को डायजेपाम दे रहे हैं तो उसको क्या एडवाइस देनी है, यूरिन कलर में चेंज, तो यूरिन का कलर डायजेपाम से चेंज नहीं होता, जब आप रिफाम्पिन किसी पेशेंट्स को देते हैं तो बोलते हैं बात, है ना। Drug may cause drowsiness, constipation में अगर do not take on empty stomach, तो जो ड्राउजीनेस कोज करा देती है, ये ऑप्शन आपका बी राइट हो जाएगा, drug may cause drowsiness. Next question है which one of the following is not included in the in patient service. तो इन पेशेंट सर्विस में जो इंक्लूड नहीं है, देखिए issue system, complete floor stock system, individual prescription order system या यूनिट डोज डिस्पेंसिंग सिस्टम। तो नोट पूछा है तो इन पेशेंट सर्विस में आपका इशू सिस्टम नहीं आता, बाकी, अ, जो ये कंप्लीट फ्लोर स्टॉक सिस्टम आता है, इंडिविजुअल प्रिस्क्रिप्शन ऑर्डर सिस्टम आएगा, यूनिट डोज डिस्पेंसिंग सिस्टम आता है। ओके, देखिए patients that is admitted in the ward उन्हें इन पेशेंट्स कहते हैं। Different methods of drug distribution system to in patients, in patients के लिए जो मेथड ऑफ ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन कौन कौन से होते हैं, इंडिविजुअल प्रिस्क्रिप्शन ऑर्डर सिस्टम आता है, यूनिट डोज डिस्पेंसिंग सिस्टम आता है, कंप्लीट फ्लोर स्टॉक सिस्टम आता है। नेक्स्ट है एक gas use for fumigation, sulphur dioxide, oxygen, ethylene, nitrogen oxide. तो फ्यूमिगेशन के लिए आपका सल्फर डाइऑक्साइड यूज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है one among the following substance is use in the limit test for heavy metals. Heavy metals के लिमिट टेस्ट में यूज करेंगे किसका, हाइड्रोजन परऑक्साइड का, हाइड्रोजन सल्फाइड, हाइड्रोजन सल्फाइड या थायोग्लाइकोलिक एसिड। तो limit test of heavy metals के लिए हाइड्रोजन सल्फाइड का यूज करेंगे, ऑप्शन आपका बी जो है टू राइट हो जाएगा। जैसे आयोडीन टिंचर कंटेन, तो आयोडीन टिंचर के बारे में लिखा हुआ है, इसमें मतलब कि कितना आयोडीन है कितना सोडियम आयोडाइड है ये आपने बताना है। आयोडीन टिंचर की बात हो रही है। ओके, ऑप्शन देख लीजिए, 2% जो है वेट पर वॉल्यूम है आयोडीन का और 2.54% वेट पर वॉल्यूम सोडियम आयोडाइड का। तो बस आपको परसेंट याद होना चाहिए। देखिए 10% इतना ज़्यादा तो नहीं होगा, है ना।
इन दोनों में फाइव दे रखा है। तो आपका जो आयोडीन टिंचर जो वीक सॉल्यूशन ऑफ आयोडीन होता है ना, तो ऑप्शन ए हो जाएगा two percent weight per volume iodine होता है और two point four percent weight per volume sodium iodide होता है, किसमें, आयोडीन टिंचर में। ओके, ऑप्शन आपका ए राइट हो जाएगा। ओके, बाकी लुगोल सॉल्यूशन जो होता है ना, एक्वस आयोडीन सॉल्यूशन, उसमें five percent weight per volume iodine होता है, ten percent weight per volume sodium iodide होता है। लुगोल सॉल्यूशन बहुत इंपॉर्टेंट है, लुगोल सॉल्यूशन, और इसको एक्वस आयोडीन सॉल्यूशन भी बोलते हैं। बहुत ही ज़्यादा बार रिपीट हुआ इसका क्वेश्चन। जैसे body fluid found within the cell is called, इन्हें क्या कहेंगे, प्लाज्मा कहेंगे, extra cellular fluid, intra cellular, interstitial. तो ये विद इन द सेल मतलब कि इंटरा, इंटरा मतलब देखिए इंटरा का मतलब ही क्या होता है, इंटरा का मतलब होता है विद इन, है ना, within the cell, intra cellular, option C right हो जाएगा। नेक्स्ट है one percent weight per weight dextrose means, देखिए वन परसेंट वेट पर वेट पूछा है, ठीक है, तो वेट पर वेट है तो क्या कहेंगे, one gram dextrose in hundred gram of product, one gram dextrose in hundred M L, M L का मतलब तो हो गया वेट पर वॉल्यूम हो गया, one mole in hundred M L of product none, तो वन परसेंट वेट पर वेट का मतलब है one gram dextrose in hundred gram of product, तो ऑप्शन आपका ए राइट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, multiple form of same enzyme are called, iso enzyme, holo enzyme, apo enzyme या को एंजाइम। ठीक है, होलो एंजाइम तो जो आपका कंप्लीट एंजाइम होता है ना, एपो एंजाइम प्लस, अ, जो आपका होता है होलो एंजाइम तो क्या होता है, को एंजाइम, अ, मतलब कि कंप्लीट एंजाइम जो होता है। ओके, तो आपका जो है multiple form of same enzyme, तो ये आपका ना आइसो एंजाइम बोलते हैं इसको, multiple form of the same enzyme इन्हें क्या कहेंगे, आइसो एंजाइम कहेंगे। ओके, नेक्स्ट है what is the major function of carbohydrate का मेजर फंक्शन क्या होता है, water circulation, mineral transport, storage of food या ऑल। तो कार्बोहाइड्रेट का मेजर फंक्शन क्या है, स्टोरेज ऑफ फूड हो जाएगा, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है pellagra is deficiency manifestation of, तो पेलेग्रा कौन से विटामिन की डेफिशिएंसी से होता है, देखिए विटामिन ए जिसको रेटिनॉल बोलते हैं, इसकी डेफिशिएंसी से क्या होता है, अ, जो नाइट ब्लाइंडनेस होता है ना, विटामिन ए की डेफिशिएंसी से क्या होता है, नाइट ब्लाइंडनेस होता है, है ना, night blindness. Niacin, vitamin B three को क्या बोलते हैं, नायसिन, नायसिन की डेफिशिएंसी से क्या होता है, पेलेग्रा होता है, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। बाकी pantothenic acid vitamin B five होता है, पैंटोथेनिक एसिड जिसको फिल्ट्रेशन फैक्टर भी बोलते हैं ना, बाकी बायोटिन दिया है, तो आपका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट है kwashiorkor is manifested due to dietary deficiency of, देखिए लिपिड्स, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन या विटामिन। ठीक है, क्वाशियोरकर जो है आपका प्रोटीन की डेफिशिएंसी से होता है ना, तो आपका ऑप्शन सी हो जाएगा प्रोटीन्स। नेक्स्ट है conversion of amino acid into sugar, देखिए शुगर में कन्वर्ट हो रहा है, अमीनो एसिड जो है वो शुगर में कन्वर्ट हो रहा है, उसे क्या कहेंगे, देखिए हाइड्रोलिसिस को कार्बोक्सिलेशन, ग्लाइकोलिसिस, ग्लूकोनियोजेनेसिस, तो ये आपका ग्लूकोनियोजेनेसिस होता है। ओके, Synthesis of glucose from the non carbohydrate source, इसे क्या बोलते हैं, ग्लूकोनियोजेनेसिस। ऑप्शन आपका डी राइट हो जाएगा। ओके, बाकी इसमें एक दो टर्म लिखी हुई है। देखिए ग्लाइकोलिसिस का मतलब क्या होता है, metabolic pathway that convert glucose, जो ग्लूकोज का फॉर्मूला देख लीजिए six C six H twelve O six, तो आजकल ना ये फॉर्मूलेज भी पूछे जा रहे हैं, तो आपको थोड़ा सा इनके बारे में पता होना चाहिए। ग्लूकोज का है C six H twelve O six होता है, तो ग्लूकोज जो है पायरुविक एसिड में कन्वर्ट होता है ग्लाइकोलिसिस की प्रोसेस में। ओके, पायरुविक एसिड जो है थ्री कार्बन कंटेनिंग कंपाउंड होता है, तो एक ग्लूकोज से दो पायरुविक एसिड बनते हैं, याद रखना है। तो पायरुविक एसिड है C S three C O C O O H. बाकी ग्लाइकोजिनोलिसिस मतलब कि ग्लाइकोजिनोलिसिस का मतलब ग्लाइकोजन की लाइसिस, मतलब कि ग्लाइकोजन टूटेगा ग्लूकोज बनेगा। ओके, तो ग्लाइको इसमें पढ़िए क्या लिखा हुआ है, process by which glycogen the primary carbohydrate stored in the liver and muscle cells of animals is broken down into glucose. ठीक है, जो हमारी बॉडी में जो फूड होता है ग्लूकोज होता है ग्लाइकोजन की फॉर्म में स्टोर होता है, तो ग्लाइकोजन जो है हमारा स्टोर है लीवर्स में मसल्स में, तो वो ब्रेक डाउन होता है, टूटता है किसमें, ग्लूकोज में, to provide immediate energy and to maintain blood glucose level during fasting. Okay, और ग्लाइकोजेनेसिस लिखा हुआ है, ग्लाइकोजेनेसिस मतलब ग्लाइकोजन की सिंथेसिस, मतलब कि ग्लाइकोजन बन रहा है, ग्लूकोज से ग्लाइकोजन बनेगा। Process of glycogen synthesis in which glucose molecule added to chains of glycogen for storage. ठीक है, तो जो हमारा फूड होता है, हमारा जो ग्लूकोज है ग्लाइकोजन की फॉर्म में स्टोर होता है, है ना, प्लांट्स में स्टार्च की फॉर्म में स्टोर स्टोर होता है और एनिमल्स में ग्लाइकोजन की फॉर्म में, है ना। तो ये ग्लाइकोजेनेसिस है। और ग्लूकोनियोजेनेसिस जो है नॉन कार्बोहाइड्रेट सोर्स से जो ग्लूकोज बनता है उसको ग्लूकोनियोजेनेसिस कहेंगे। ओके, तो ये हमारे हो गए क्वेश्चन। अभी एक क्वेश्चन जिसका आंसर हमेशा की तरह आप लोग देने वाले हैं कमेंट बॉक्स में। आप लोगों को क्या क्वेश्चन है, how many chambers are present in human heart. तो ह्यूमन हार्ट जो है उसमें कितने चैम्बर्स प्रेजेंट हैं, थ्री, फोर, फाइव या सिक्स। इसका आंसर आप लोगों ने कमेंट बॉक्स में देना है। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना। चैनल पर नए हैं तो मेरे आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर करना। Okay, thank you.